सैटेलाइट के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जिसे भारत में कृत्रिम उपग्रह कहा जाता है। पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक एक सोवियत संघ द्वारा 4 अक्टूबर उन्नीस को पृथ्वी की कक्षा में भेजा गया था। तब से लेकर आज तक हजारों कृत्रिम उपग्रहों को अंतरिक्ष में भेजा जा चुका है। क्या आप जानते हैं कि सैटेलाइट पर सोने की परत चढ़ाई जाती है? जी हां, आपको यह जानकर हैरानी तो हो रही होगी, लेकिन इसके पीछे एक बेहद ही खास वजह है। चलिए जानते हैं आखिर क्यों ऐसा किया जाता है। आपको शायद पता ना हो, लेकिन अंतरिक्ष में भेजा जाने वाला कोई भी सैटेलाइट सोने सी परत में ही लपेटा जाता है। उसे मल्टी लेयर इंसुलेशन कहते हैं। यह काफी हल्का लेकिन बेहद ही मजबूत होता है। दरअसल पतली पतली सतहों को मिलाकर एक मोटी परत बनाई जाती है, जिसे आम भाषा में गोल्ड प्लेटिंग जबकि वैज्ञानिक भाषा में मल्टी लेयर इंसुलेशन कहा जाता है। सोने की परत का इस्तेमाल उस सैटेलाइट में करना जरूरी होता है जिसे अंतरिक्ष में दूर तक भेजना होता है। दरअसल वैज्ञानिकों के मुताबिक सोना सैटेलाइट की परिवर्तनशीलता, चालकता और जंग के प्रतिरोध को रोकता है। इसके अलावा इसमें लगी अन्य धातुओं की परत हानिकारक इंफ्रारेड रेडिएशन और थर्मल रेडिएशन को रोकने में मदद करती है। वैज्ञानिकों की माने तो अगर सोना और अन्य धातुओं से बनी परत से सैटेलाइट को नहीं ढंका जाएगा तो अंतरिक्ष के खतरनाक रेडिएशन सैटेलाइट को पल भर में नष्ट कर देंगे। अब चूंकि सैटेलाइट में कई तरह के नाजुक उपकरण भी लगाए जाते हैं, ऐसे में ये परत सैटेलाइट से टकराने वाली किसी भी वस्तु से बचाती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि अंतरिक्ष यात्रियों के space सूट में भी सोने और अन्य धातुओं से बनी परत का इस्तेमाल होता है। अपोलो लूनर मॉड्यूल में भी nasa ने सैटेलाइट बनाने में सोने का इस्तेमाल किया था। इसके अलावा चंद्रयान के एक हिस्से में भी सोने की ऐसी ही परत चढ़ाई गई थी।